Welcome to Tez Education. Madhya Pradesh police परीक्षा हेतु इतिहास विषय का हम संपूर्ण कोर्स आपको करा चुके हैं, लेकिन कुछ महत्वपूर्ण विविध के प्रश्न हम आपको उपलब्ध करा रहे हैं। और इस आज हम इतिहास के विविध सीरीज़ के टॉप फिफ्टी ट्वेंटी फाइव प्रश्न सॉरी आपको उपलब्ध कराएंगे। इस वीडियो वीडियो को अंत तक देखिएगा, बार बार आने वाले प्रश्न हमने इसमें समाहित किए हुए हैं। अब आप संपूर्ण test series, full test series ले सकते हैं परीक्षा ऐप पर, आपको पचास परसेंट की छूट मिलेगी अगर आप तेज फिफ्टी कूपन कोड लगाएंगे तब। यह ऑफर केवल तेज एजुकेशन के छात्रों के लिए है। ओके, सबसे पहला प्रश्न है आज के वीडियो का कि गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद में किया गया है? तो आप हमेशा याद रखें कि गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है भैया ऋग्वेद में। किसमें? ऋग्वेद में गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है। प्रश्न है कि ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या हुआ करती थी? हमेशा याद रखिएगा ऋग्वैदिक आर्यों की जो भाषा थी वह संस्कृत हुआ करती थी। क्या? संस्कृत हुआ करती थी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से प्राचीनतम वेद कौन सा माना जाता है? तो भाई प्राचीनतम वेद माना जाता है ऋग्वेद। ओके, तो ऋग्वेद से संबंधित काफ़ी अहम अहम प्रश्न हमने देख लिए कि ऋग्वेद में ही गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। ओके, और ऋग्वेद ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा संस्कृत हुआ करती थी, जो प्राचीन वेद भी ऋग्वेद है। और अब प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस वेद की रचना जो है गद्य और पद्य दोनों में की गई है? बहुत ही प्यारा प्रश्न था, हमेशा याद रखें गद्य और पद्य दोनों में रचना की गई है यजुर्वेद की। ओके, विकल्प सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि ऋग्वेद काल में विनिमय के माध्यम में किसका प्रयोग किया जाता था? तो भैया ऋग्वेद काल में जो है विनिमय के माध्यम के तौर पर प्रयोग किया जाता था गायों का। किसका? गायों का प्रयोग किया जाता था। अगला प्रश्न है कि ऋग्वैदिक काल की सबसे प्राचीन राजनीतिक संस्था कौन सी थी? तो ऋग्वैदिक काल की सबसे प्राचीन राजनीतिक संस्था थी सभा। प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा युग्म यहाँ पर सुमेलित नहीं है? देखिए नदियों के प्राचीन नाम हैं और आधुनिक नाम उनके दिए हुए हैं, तो यहाँ पर गलत है भैया कुंभा सुबास्तु। ओके, अगला प्रश्न है उत्तर वैदिक काल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता कौन सा था? हमेशा याद रखें उत्तर वैदिक काल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता प्रजापति था। प्रश्न के उत्तर वैदिक कालीन लोगों ने किस धातु की खोज की? हमेशा याद रखिएगा उत्तर वैदिक कालीन लोगों ने खोज की किसकी? लोहा की। ओके, लोहा धातु की खोज की उत्तर वैदिक कालीन लोगों ने। अगला प्रश्न है कि भारत का आदर्श राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो भाई भारत का आदर्श राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडकोपनिषद से। किससे? मुंडकोपनिषद से ये लिया गया है। अगला प्रश्न है कि किस वेद में संगीत विद्या का वर्णन है? किस वेद में संगीत विद्या का वर्णन है? तो भैया साम वेद में संगीत विद्या का वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न है कि वेदांगों की संख्या कितनी है? तो आप हमेशा याद रखें वेदांगों की कुल संख्या है भैया छः। प्रश्न है कि भारतीय पुराणों की संख्या कितनी है? तो हमेशा याद रखें भारतीय पुराणों की संख्या है अठारह।
प्रश्न निम्नलिखित में से किसे धर्मशास्त्र भी कहा जाता है? आप हमेशा याद रखें, धर्मशास्त्र कहा जाता है स्मृति को। अगला प्रश्न है, ब्रह्म विद्या का संबंध किस वैदिक साहित्य से है? तो हमेशा याद रखें, ब्रह्म विद्या का जो संबंध है, ब्रह्म विद्या का जो संबंध है यह किससे है भैया? यह उपनिषद से है। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि न्याय दर्शन प्रवर्तक किसे माना जाता है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, तो हमेशा याद रखें न्याय दर्शन प्रवर्तक क्या है? न्याय दर्शन प्रवर्तक माना जाता है गौतम को। अगला प्रश्न है, योग दर्शन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो भाई न्याय दर्शन का प्रवर्तक गौतम को माना जाता है। ठीक उसी तरह से योग दर्शन का प्रवर्तक माना जाता है पतंजलि को। प्रश्न है, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? आप हमेशा याद रखें कि जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक नेमिनाथ को माना जाता है। प्रश्न है, जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर कौन थे? हमेशा याद रखें, जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर महावीर थे। प्रश्न है कि पार्श्वनाथ के द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने कौन सा पांचवा व्रत जोड़ा? तो महावीर स्वामी ने पांचवा महाव्रत जोड़ा ब्रह्मचर्य। प्रश्न है कि किस जिले में मोहनजोदड़ो स्थित है? जी हाँ, तो हमेशा याद रखें मोहनजोदड़ो लरकाना में स्थित है। प्रश्न है, प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन किसके दरबार में थे? हमेशा याद रखें प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन अकबर के दरबार में थे। ये अकबर के नवरत्नों में से एक थे। प्रश्न है कि राज्य अपहरण की नीति को किसने प्रारंभ किया? हमेशा याद रखें राज्य अपहरण की नीति को प्रारंभ किया लॉर्ड डलहौजी ने। किसने? लॉर्ड डलहौजी ने अपहरण की नीति को, राज्य अपहरण की नीति को शुरू किया। प्रश्न है कि पहली जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई? पहली जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई? तो हमेशा याद रखें पहली जैन संगीति पाटलिपुत्र में जो है आयोजित की गई। प्रश्न है कि महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया? महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया? तो हमेशा याद रखें महावीर ने प्राकृत भाषा में जो है भैया उपदेश दिया। किस भाषा में? प्राकृत भाषा में उपदेश दिया महावीर ने। अगला प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? बताएं, महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो हमेशा याद रखें महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ भैया लुम्बिनी में। कहाँ पर? लुम्बिनी में महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ। अगला प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध की गृह त्याग को बौद्ध ग्रंथों में क्या कहा जाता है? तो हमेशा याद रखें महात्मा बुद्ध के गृह त्याग को, महात्मा बुद्ध के गृह त्याग को बौद्ध ग्रंथों में कहा जाता है महाभिनिष्क्रमण। क्या कहा जाता है? गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई? आप हमेशा याद रखें कि महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति जो है बोध गया में निरंजना नदी के तट पर हुई। कहाँ पर? बोध गया में निरंजना नदी के तट पर महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई। प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ पर दिया? तो हमेशा याद रखें कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश जो है सारनाथ में दिया। कहाँ पर? सारनाथ में महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया। प्रश्न है बौद्ध धर्म के त्रिरत्न निम्नलिखित में से किसे सम्मिलित किया जाता है? तो भैया त्रिरत्नों में बुद्ध, धम्म और संघ, इन तीनों को ही, इन तीनों को ही भैया त्रिरत्न में सम्मिलित किया जाता है। क्या क्या? बुद्ध, धम्म और संघ, इन तीनों को ही बौद्ध धर्म में त्रिरत्न में सम्मिलित किया जाता है। आप बने रहें TezEducation के साथ। इसी तरह संपूर्ण इतिहास की वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं।